नमस्कार। दौसा जिले के महुआ के पास टीकरी गांव में मंदिर की जमीन हड़पने से पुजारी की मौत के मामले में बवाल अब बढ़ता ही जा रहा है। छह दिन से महुआ में पुजारी के शव रखकर दिया जा रहा धरना अब जयपुर पहुंच गए है। भाजपा के राज्यसभा सांसद Dr. Kirodi Lal meena पुजारी के शव को गुपचुप तरीके से लेकर रात में महुआ से जयपुर पहुंच गए हैं। पुलिस प्रशासन को इसकी भनक तक नहीं लगी। अब भाजपा नेता राजधानी के सिविल लाइंस फाटक पर पुजारी के शव रखकर प्रदर्शन कर रहे हैं। भाजपा नेताओं ने मांगे माने जाने तक प्रदर्शन जारी रखने की चेतावनी दी है। सिविल लाइंस फाटक पर भाजपा के प्रदर्शन देखते हुए भारी तादाद में पुलिस बल तैनात किया गया है। सिविल लाइंस फाटक को बंद कर दिया गया है। भाजपा नेता और कार्यकर्ता पुजारी के शव को ताबूत में रखकर धरने पर बैठे हुए हैं। आपको बता दें कि महुआ धरना स्थल से पुजारी के शव दूसरे ताबूत में शिफ्ट करके जयपुर लाया गया। जिस ताबूत में छः दिन से शव रखा था उसे वहीं पर छोड़ दिया गया। यह सब पुलिस को चकमा देने के लिए किया गया था। पुलिस को सुबह पता चला तब तक शव Jaipur civil lines फाटक पर पहुंचा जा चुका था। इसी बीच भाजपा के राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने कहा कि हमारी सुनवाई नहीं हुई है। पार्टी अध्यक्ष का निर्देश था कि शव को यहाँ पर लेकर लाया जाए। छह दिन से हम न्याय की लड़ाई लड़ रहे हैं। ब्राह्मण समाज न्याय मांग रहा है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। हम गहलोत साहब को जगाने आए हैं, वे निंद्रा से जागे और हमारी बात सुने। मीणा ने आज कहा है कि आज मंदिर माफी की करोड़ों की जमीन पर भूमाफिया का कब्जा है। राजस्थान में मंदिर माफी की तीस हजार बीघा जमीन है, उसमें से अट्ठारह हजार बीघा पर भूमाफिया का कब्जा है। सरकार कानून बनाकर मंदिर माफी की जमीन का संरक्षण करे और कब्जे हटवाए। जो सरकार छह दिन से शव लेकर बैठे लोगों की नहीं सुन रही है, बाद में क्या सुनेगी। जब तक मांगे नहीं मानी जाएगी तब तक शव यही रहेगा। जयपुर से भाजपा के सांसद रामचरण बोहरा और भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी ने कहा है कि राजस्थान में पुजारियों की हत्या हो रही है, मंदिर की जमीन पर कब्जे हो रहे हैं, लेकिन सरकार को कोई परवाह नहीं है। हमारी मांगे माने जाने तक धरना जारी रहेगा। तो इस तरह से अब जयपुर के सिविल लाइंस फाटक पर पुजारी के शव को रखकर धरना दिया जा रहा है।